अगर खोने के लिए कुछ भी ना हो तो बहुत ही डेंजरस बन जाता है आज के हमारे मुवी में एक छोटी सी लटकी को किड्नाप कर लिया जाता है और एक परफेक्ट किड्नापिंग है आज मैं आपको एस्प्लेंट करने वाला हूँ ट्रैप जो 2002 की एक होलिवड थ्रिलर म मुवी है इसमें के अलग-अलग ट्विस्ट आपको आपकी सीट के एच पर रखेंगे स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जोरू कर दिजेगा बिना किस दरीगे एक्स्पेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नामे जो एक छोटी लड़की के मदर के साथ एक गाड़ी में बेठा हुआ था एक्चुली जो ने इसकी बेटी को किर्णैप कर लिया है अब उसे सब कुछ पैसे मिल चुके है त 24 अच्छे थे अब ऐसा कुछ भी मत करना जिससे मैं अपना माइंड जेंच कर दो थोड़ी देर में जो को अपने पार्टनर मार्विन का कॉल आया वो फिर मदर को कहता है इस प्लेग्राउंड में तुमारा बेटा खेल रहा है मदर को भी उसका बेटा मिल गया अब नेक सी रहा था क्योंकि उसे वो फ्लाई करना आता है उसी को छोड़ने के लिए क्यरण और एधी उसके साथ आये थे अपनी बेटी से बहुत प्यार करता है उसे हग करकर वो प्लेन में बैठ करते है जाते जाते प्लेन को मूव भी करता है क्योंकि उसकी बेटी को देखना आवी दूसरे रूम में थी. उसे अकिला देख, जो और मार्वे ने उसे बेहोष कर देते हैं. जो घर में रुकता है और मार्वे आवी को लेकर चला गया. क्यारण आवी को आवाज लगाती है. क्यारण कुछ सब के बारे में पता ही नहीं था. उसे लगा कि आवी टीवी दे लेती है यहां से भागने के लिए डोर के पास आई जहां पर लिखा है कि एक बहुत ही बैड आइडिया है उसके पीछे जो खड़ा था कैरन डर कर उस पर गन लगाती है जो कहता है एक बहुत ही बैड आइडिया है तुमारी बेटी मेरे कजन के साथ है अगर हर 30 मिनिट्स में मैंने उसे फिर से कॉल नहीं किया तो तुमारी बेटी को मार डालेगा तुम वरी मत करो एक perfect kidnapping है जैसा मैं जाओंगा वैसा है next 24 hours में होने वाला है Karen disturb हो चुकी थी और अब भी gun उसकी जोपर थी जो कहता है अगर तुमने shoot किया तो उस गोली से दो लोग मरेंगे मैं और तुमारी बेटी ये सुनकर Karen शान्त हो गई जो opportunity उठा कर उससे gun ले लेता है जो ने उसे assure किया तुमारी बेटी को कुछ भी होने नहीं वाला जीने भी हमें kidnap किया था अब वो आराम से खेल रहे है सब Paris ने हमारे rules follow किये थे तुम्हें भी वही करना चाहिए इसके बाद Will अपने conference में पहुच चुका है Nixon में फिर से हम Karen और Joe देखते है Karen जो से बुछती है तुम अभी के अभी सब पैसे क्यों निले लेते जो ने खा generally कोई भी kidnaping success नहीं होती इसका reason यहीं होता है कि kidnaping जल से जल पैसे चाहते है हमने अब तक 4 kidnaping के FBI हमें अब तक पकड़ नहीं पाई यह जो मेरा plan है एक machine की तरह है अगर तुमने कुछ भी करने की कोशिश के तो सब कुछ बिगर सकता है जो ने कहा next 24 hours में सब कुछ ठीक हो जाएगा सब कुछ plan से चल रहा है केरन कहती है वो 24 hours जी नहीं सकते उसे अस्तमा है जो कोई इसके बारे में कोई भी आईडा नहीं था केरन ने उसे प्रूव किया तो वो भी डर जाता है उसने फिर Marvin को call लगा यह सब plan में नहीं था पास लेकर चलो उसे हम medicine देखर वापस आजाएंगे जो बुचता है मुझे इसके बदले में क्या मिलेगा क्यारन कहती है तुम जो चाहे वो मैं करने के लिए ready हो इसके parallel में विल को हम लेक्चार देता हुआ देख सकते है ओडियंस में एक lady थी जो सिर्फ उसे ही देख रही थी वो जब अपने hotel room पहुचा तो वो भी उसके पास आगे वो उसके साथ intimate होना चाहती थी विल कहता है कि मैं married हो यह सब कुछ कर नहीं सकता इस lady का नाम था Cheryl और वो कहती है तुम्हारी बेटी को हमने kidnap कर लिया है जल्दी से room में चलो जो भी मैं कहूंगी यह सब तुम्हें करना पड़ेगा विल जल्दी से भाग कर door burn करने की कोशिश करता है पर Cheryl ने उसे control में कर लिया उस पर वो gun लगाती है उसने कहा कि अगर तुमने फुलिस को call किया तो हम तुम्हारी बेटी को मार डालेंगे अगर तुमने मुझे कुछ किया और मैं 30 मिनिट में call आंसर नहीं कर पाई तो भी तुम्हारी बेटी मर जाएगी इत्तुम कल जाकर अपने यहाग के local bank से 250K dollars निकालोगे विल कहता है यह बहुत ही suspicious लगेगा शेरिल कहती कि इसकी वरी मत करो हमें पता है तुम हमेशा painting buy करते रहते हो यही reason तुम bank को बता देना विल कहता है मैंने तुम्हारा face देख लिया है तुम मुझे जिन्दा छोड़ नहीं सकते शेरिल कहती है अगर तुमने कुछ भी किया तो मेरा partner आकर तुम्हारी बेटी को मार कर चला जाएगा Nixon में हम Abby को Marvin के साथ देखते है Abby को होशाया उसकी mother आसपास नहीं थी तो वहागे disturbed होके Marvin उसे समझाता है सिर्फ आज रात के लिए तुम्हें मेरे साथ रहना पड़ेगा Abby बहुत रोती है इसके बाद Cheryl ने जो को call लगया वो गहती है कि Will जड़ा smart है वो trouble create कर सकता है जो उसे phone पर बात करता है कहता है तुम्हारी वाइप मेरे पास है अगर तुमने कुछ भी उल्टा सिदा किया तो मैं एक जटके में उसे मार डालूँगा उसने फिर Karen और Will की बात करवाई Karen Will से कहती है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगी Will जो को Abby की situation समझाने के कोशिश करता है जो निका जैसा मुझे सही लगेगा वैसे ही मैं सब चीज़े करूँगा इसके बाद जो Karen जाकर Abby को मिलने वाले थे उसे हो medicine दे देंगे अचानक से Abby को अस्तमा का attack आ गया Karen मार विन को कहती है कि उसे थोड़ी सी coffee दो इससे उसे सही लगेगा थोड़ी देर के लिए ये problem solve हो गया इसके बाद Karen और जो गाड़ी में थे जो बुशता है तुम डॉक्टर से मिली कैसे थी मुझे guess करने दो तुम nurse थी विल से मिली उसे डॉक्टर बनने के लिए सब पेसे तुम नहीं दिये Karen सपराइस थी जो को इस सब बाते पता है इसके बाद ये Abby के पास भोज गये Marvin भी Abby को अपने घर से दूर एक spot पर लेकर आया था Karen Abby से मिली और Abby रो रही थी Karen कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा जैसा Marvin कहेगा वैसा है तुम सब करना अगर बात रूम जाओ की तो उसके साथ मत जाना वो Abby को उसे कहा रखा है इसके location पूछ रही थी पर Abby को कुछ भी पता नहीं इन्होंने medicine exchange कर लिये के बारे में बता दिया विल बहुत ही डिस्टब हो चुका था वो रोने लग गया था शारल उसे tissue paper देती है तो उस पर चेड़ कर उसे हो मारने लगता है शारल के कबड़े फट गए थे तो रुक गया कहता है तुमें थो बहुत सारी मार पड़ी है क्या तुमें कोई मारा करता है इस सबसे निकलने में मैं तुम्हारी help कर सकता हो शारल कहती है सब कुछ plan के मुदाविश चल रहा है कोई भी problem नहीं होगा एवी ने जो और मार्विन को बात करते हो सुना था वो किसी केटी की बारे में बात कर रहे थे मार्विन को लगता है कि एवी भी केटी की तरह ही है तो इसके बारे में एवी ने मार्विन से पोचा वो बोचती है क्या तुम्हारी डॉक्टर थी मार्विन कहता है क्यों मेरी family थी इसके बाद Cheryl ने जो को call लगा कहा कि डॉक्टर ने मुझे मारा है Joe Will से बात करता है कहता है कि यह सुनो उसने कैरन को जोर से मारा और कहा मेरी wife को हट मत करना वरना वही मैं तुम्हारी wife के साथ भी करूंगा Joe ने कैरन को sorry कहा वो कहता है कि मुझे वो करना ही पड़ा वो उसे मलवेगरा लगा रहा था तब ये उसे किस करने लग गया अचानक से कैरन की नेवर वहाँ आज आती है जो गहता है चल्दी से उसे यहाँ से बाहर भेज दो कैरन नेवर से बात करती है पर नेवर ने जो को देख लिया था कैरन कहती है जो विल का ही एक कलीक है नेवर ने पूछा तुम विल से मिले कहा थे जो इसके बारे में पता नहीं पाता कैरन कहती है कि विल को नहीं जान था यह मेरा फ्रेंड है याणि कि उसका उसके साथ अफेर जल रहा है उसकी नेवर सपराइस हो गए वो गहती है कि मुझे पता नहीं था तुम में और विल में कुछ प्रावलम्स है इसके बाद यहाँ से चली जाती है जो कैरन से कहता है तुम्हारी नेवर अभी भी हमको देख रही है उसने उसे किस कर लिया और वहाँ कोई भी नहीं था विल शेरिल के बॉड़ी बर एक्सकार नोटिस करता है वहता है तुम्हें भी एक बेबी है तुम्हें ऐसा कर कैसे सकते हो इसके बाद जो चाहता था क्यों कैरन के साथ इंटिमेट हो कैरन को भी वो जो भी कहता है वो सब करना पड़ेगा वो अपने कपड़े चेंज करने के लिए बेडरूम में गया तभी कैरन इंटरनेट से कॉंटेक करने के कोशिश करती है और इसकी वायस कट थी जो के आने के बाद कैरन उससे बुछती है तुमने हमें चूस क्यों किया जो कहता है सब लोग को डॉक्टर होना पड़ता है उनकी वायफ तुमारी तरह प्रिटी होने चाहिए कैरन पुछती है हमारे नाम तुमें मिले कैसे जो कोई भी आंसर नहीं देना चाहता वो कैरन को अभी के रूम में लेकर गया कहता है अगर तुम चाहती हो कि अभी सही सलामत रहे तो मैं जो कहूंगा यही सब तुमें करना पड़ेगा वो उसे फिर कपड़े निकालने के लिए कहता है क्यारा ने कहा कि मुझे शरम आती है मैं बातरूम में जाकर निकालती हूँ बातरूम में उसने सब कुछ चीज़े ढूंडी उसे विल का एक स्कैपल मिल कया इसे अपने कपड़ों में छुपा लेती है इसी के पैरलल में हम देते है कि अभी मार्विन को बताती है मुझे ज़रा भूक लगी है मार्विन उसके लिए पॉपकॉन बना रहा था तबी टीवी के आवाज में अभी जल्दी से वहाँ से भाग गई मार्विन को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला इसी के पैरलल में कैरन जो के साथ इंटिमेट होने लग गई जब जो का ध्यान नहीं था तो जल्दी से वह स्कैपल निकाल लेती है उसने स्कैपल जो के आवजार पर लगाया वो कहती है कि मार्विन को कॉल लगाओ वरना तुमारा इंस्ट्रूमेंट में काट दूंगे उसे अभी क्या भी यहाँ बुलाओ जो मार्विन को कॉल लगाता है पर मार्विन एवी को धूननी पा रहा था वो कॉल उठा था नहीं यह सब बात सुनकर कैरन डिस्टब हो गए जो अपने आपको प्रोटेक करने के लिए कैरन को मारता है पर कैरन ने उसके लेक्स पर एक बड़ी सी जखम कर दी थे वो जल्दी से भाग कर वाथुरूम में गए उसने एवी को कॉल लगया एवी कहती कि मैं जंगल में हूँ का है उसे पता नहीं कैरन बताती है कि जल्दी से हाइवे की तरफ भागो पुलिस को कॉल कर दो वहाँ पर कोई ना कोई तुमें हेल्प कर देगा पर तभी मार्विन ने एवी को ढून लिया फिर से सब सिचुएशन जो की कंट्रोल में आ चुकी थी कैरन ने बात्रूम से वील को मैसेज कर दिया था कहती है कुछ ना कुछ तो गड़वड है जो तुमें होस्पिटल से जानता है वील के बास एक एनस्टिशिया था वो फिर शैरल के पास आया वो कहता है अगर मैंने तुमें इंजेक किया तुम साज भी ले नहीं पाऊगी तुमारी सारी बोड़ी पैरलाइज हो जाएगी मुझे तुम बता दो कि मेरी बेटी कहा है शैरल मानती नहीं तो जल्दी से उसे अनस्टिशिया दे ही देता है शैरल को बहुत तकलीफ होती है वो मरने से पहले डॉक्टर ने उसे अनस्टिशिया दिया शैरल कहती है जब तुमने मेरी बेटी को मारा क्या उसे भी ऐसा ही लग रहा था शैरल अपनी बेटी की फोटो विल को दिखाती है विल उसे पहचान लेता है कहता है यह मेरी गलती नहीं थी सर्जन ने तो शैरल को यही बताया था विलने का यह एक्चुल में सर्जन की गलती थी पर वो कवर अप करने के लिए उसने सब कुछ मुझ पर डाल दिया मेरी भी एक बेटी है मैं कभी भी ऐसा कुछ कर नहीं सकता जो फिर केरन को उसे मलम पटी करने के लिए कहता है उसे मार्विन को कॉल करने का टाइम हो चुका था पर केरन में उसे कट किया तो उसे सजाओ दे रहा था कॉल आया नहीं तो मार्विन एबी को मारने वाला था तब ही जो को जड़ा बुरा लगा उसे call कर देता है मार्विन कहता है फेस ऐसा घुजवी मत करना मैं उसे मारने वाला था इसके बाद हम देखते है शारल ने विल को एबी की approximate location बता दी है विल के contact अच्छे थे उसका फ्रेंज जो टेलीकॉम कंपनी में काम करता था उसे call किया वो कहता है अपने बॉस को बोल कर प्लीज इस नमबर को trace करवाओ पुलिस को call मत करना क्योंकि मेरी बेटी किर्णाब हो चुकी है अब रात बीच चुकी है विल के फ्रेंड को लगता है कि उन्हें पुलिस को call कर देना चाहिए जल्दी से शैरिल फोन कट कर देती है कहती है सब कुछ प्लान की मुताबी चल रहा है अगर कुछ गड़बर हुई तो विल तुम्हारी बेटी को मार डालेगा इसके बाद जो कैरन को लेकर उनकी लोकेशन पर जा रहा था जो नोटीस करता है कि उनके उपर हिलिकॉप्टर है उसने एक ब्लैंड मनाया वो एक अंडर्गराउंड पार्किं में जाकर दुसरी गाड़ी ले लेता है उसका शक्स ही था अब नेक्स गाड़ी में उसे कोई भी हिलिकॉप्टर फॉलो नहीं कर रहा नेक्सेन में विल जब बैंक में पैसे लेने के लिए गया तो FBI अल्डेडी वहाथ है विल के फ्रेंड ने उन्हें कॉल कर दिया था वो खेता है सब कुछ ठीक हो जाएगा यह पैसे तुम लेकर जाओ सिर्फ एक वायरलेस माइक तुम पहनना इससे हमें सब कुछ पता चलता रहेगा इसके बाद विल ने शारल को कॉल लगया वो खेता है प्लैन चेंज हो चुका है अब हमारी लोकेशन पर तुम फ्लाइट से आना हम तीनों मिल नहीं सकते हैं शारल कहती तुम ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं अब इस बार क्या हुआ जो कहता है ये सब मेरे रूल से है तुम फॉलो करना मेरे पास तुमारी लेक सप्राइज है शारल को लगता है जो अब एबी को मार डालेगा वो डर गई थी वो डारेक्ली मार्विन को कॉल लगाती है उसे बता देती है प्लीज एबी को बचा लो विल ने शैरल को का मुझे मेरे प्लेन के पास लेकर चलो वो प्लेन से जल्दी से विल को ढून सकते है फिर से जो ने विल को कॉल लगाया था जो को वो प्लेन में है यह समझ में ना आए इसलिए अपने plane का engine burn कर देता है plane नीचे गिरा था वैसे यो दोनों बात करते है जो कहता है तुम अपने hotel में रहना कुछ भी करना मत विल सब के लिए हा कहता है phone खतम होने के बाद विल ने जैसे दैसे फिर से अपने plane को control में कर लिया fly करते हुए जो जीस road बर है वही पर विल पहुच जाता है जो पैचान गया कि डॉक्टर ही है वो कुछ करे इससे पहले केरनों से मारने लग जाते है काड़ी out of control हो गई और रस्ते की नीचे गिर गई विल सारी traffic रोकने के लिए अपने plane को रस्ते पर ही land कर देता है उसके plane से एक गाड़ी टकरा कही थी यह plane फट सकता था पर वो बज़ गया जल्दी से भाग कर वो जो की car के पास आया यहाँ पर कैरन बेहुच पड़ी थी जो विल को देखकर उसके पैर पर गोली मार देता है उने का कि मुझे पूरी life में हर दिन जिस तरीके से लगता रहता है यही feeling पूरी life तुमें आएगी विल ने उसे समझाने की कोशिश की कि मैंने तुमारी बेटी को मारा नहीं था पर जो किसे भी बात को मानता नहीं जो बाग कर शेरिल के पास आया और शेरिल के साथ ही एबी थी वो उसे कहता है अब हम तीनों एक साथ रहेंगे यानि कि अपने साथ एबी को भी भगा कर लेकर जाने वाला था शेरिल कहती कि यह सब गलत है हमें कर नहीं सकते जो उसे समझाता है कि हम family की तरह रहेंगे अचानक से एबी को फिर से अस्तमा की तकलिफ होने लग गई अब कैरन गाड़ी से बहार आ चुकी थी उसके पास एक gun भी है मार्विन एबी को पने पास ले रहता है विल लंगडाते हुए ही जो से fight करने लग गया था इस fight के end में वो को मार डाला वो एबी को medicine देते है जो ने सब कुछ किया यह सब मार्विन और शैरल नहीं चाहते थे वो यह आप से भाग जाते है सब कुछ नॉर्मल हुआ विल एबी कैरन फिर से एक साथ है इसी के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपका वीडियो चलागा तो प्लीज एस लाइक कर दीजएगा बहुत सारी इस तरह के movie लेकर आते रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नोडविशन आइकोट नावन में मत भूलेएगा हम वीज़े मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे